साथियों इस बार गणतंत्र दिवस समारों की वज़े से आपसे मन की बात उसके समय में परिवर्टन करना उचीत लगा और इसलिए एक अलग समय ताय करके आज आपसे मन की बात कर रहा हूँ. साथियों दिन बदलते हैं, हप्ते बदल जाते हैं, महिने भी बदलते हैं, साल बदल जाते हैं, लेकिन भारत के लोगों का उत्सा और हम भी कुछ कम नहीं हैं, हम भी कुछ करके रहेंगे. केंडू, ये केंडू का भाव संकल्प बनता हुआ उभर रहा है देश और समाज के लिए कुछ कर्ग गुजरने की भावना हर दिन पहले से अधीक मजबूत होती जाती है साथियों मन की बात के मन्ज पर हम सब एक बार फिर खटा हुए हैं नए नए विश्यों पर चर्चा करने के लिए और देश वासियों की नए नए उपलब्दियों को celebrate करने के लिए भारत को celebrate करने के लिए मन की बात sharing, learning और growing together का एक अच्छा और सहज प्लेटरम बन गया है हर महिने हजारों की संख्या में लोग अपने सुझाव, अपने प्रयास, अपने अनुभव शेयर करते हैं उन में से समाज को प्रेणा मिले, ऐसी कुछ बातों लोगों के असाधारन प्रयासों पर हमें चर्चा करने का आउसर मिलता है किसे ने करके दिखाया है, तो क्या हम भी कर सकते हैं, क्या उस प्रयोक को पुरे देश भर में दोरा कर एक बड़ा परिवर्टन ला सकते हैं, क्या उसको समाज की एक सहज आधत के रुप में विक्सित कर उस परिवर्तन को स्थाही कर सकते हैं ऐसे ही कुछ सवालों के जवाब खोजते-खोजते हर महीने मन की बात में कुछ अपील, कुछ आहवान कुछ कर दिखाने के संकल्पों का सिलसला चल पड़ता है पिछले कई सालों में हमने कई छोटे-छोटे संकल्प लिये होंगे जैसे नो टू सिंगल इूज प्लास्टिक खादी और लोकल खरीदने की बात हो स्वच्छता की बात हो बेटियों का सम्मान और गर्व की चर्चा हो लेश कैस, एकोनोमी का ये नया पहलू उसको बल देना हो ऐसे धेर सारे संकल्पों का जन्म हमारी इन हलकी फुलकी मन की बातों से हुआ है और उसे बल भी आपी लोगों ने दिया है मुझे एक बहुत ही प्यारा पत्र मिला है बिहार के सिमान सैलेश का वैसे तो अभी वो बिहार में नहीं रहते हैं उन्होंने बताया है कि वो दिल्ली में रहकर किसी NGO में काम करते हैं सिमान सैलेश जी लिखते हैं मोदी जी आप हर मन की बात में कुछ अपील करते हैं मैंने उन में से कई चीजों को किया है इन सर्दियों में मैंने लोगों के घरों में से कपड़े खटे कर जरुरत मंदों को बाते हैं मैंने मन की बात से लेकर कई चीजों को करना शुरू किया लेकिन फिर धीरे धीरे कुछ में भूल गया और कि चीज़े छुट गई मैंने इस नए साल पर एक मन की बात पर चार्टर बनाया है जिसमें इन सभी चीजों को एक लिस्ट बना डाली है जैसे लोग नए साल पर न्यू येर रिजॉलूशन्स बनाते हैं मुझे यह मेरे नए साल का सोशल रिजॉलूशन है मुझे लगता है कि यह सब छोटी छोटी चीज़े हैं लेकिन बड़ा बड़ला उला सकती है क्या आप इस चार्टर पर अपने ओटोग्राफ दे कर मुझे वापिस भेज सकते हैं सैलेज जी आपको बहुत बहुत अभिनंदन और शुबकामनाई आपके नए साल के रिजॉलूशन के लिए मन की बात चार्टर यह बहुत ही इनोवेटिव है मैं अपनी ओर से सुबकामनाई लिख कर इसे जरूर आपको वापस भेजूँगा साथियों इस मन की बात चार्टर को जब मैं पट रहा था तब मुझे भी अस्चरे हुआ कि इतनी सारी बाते हैं इतने सारे हैस्टेक्स हैं और हम सबने मिलकर डेर सारे प्रयास भी किये हैं कभी हमने संदेश टू सोल्जर्स के साथ अपने जवानों से भावात्म ग्रूप से और मजबूते से जुडने का भियान चलाया खादी फोर नेशन खादी फोर फेशन के साथ खादी की बिक्री को नए मुकाम पर पहुचाया बाइ लोकल का मंत्रा पनाया हम फिट तो इंडिया फिट से फिटनेस के प्रति जागरुकता बढ़ाई माय क्लीन इंडिया या स्टेचू क्लीनिंग के प्रयासों से स्वच्चता को मास मॉमेंट बनाया हैस्टेग नो ड्रक्स हैस्टेग भारत की लक्ष्मी हैस्टेग worry for society हैस्टेग stress free exam हैस्टेग शुरुक्षा बंधन हैस्टेग digital economy हैस्टेग road safety ओँँँँँँँँँँँँँँई शाइलेजज जी आपके इस मन की बात के चार्टर को देखकर अहसास हुआ कि हलीष्ट वाकई बहुत लंबी है आईए इस यात्रा को कंचीन्यू करें इस मन की बाद चार्टर में से अपनी रूची के किसी भी कौच से जुड़े हैस्टेग यूज करके सब के साथ गर्व से अपने कॉंटुबिशन को शैर करें दोस्तों को परिवार को और सभी को मोटिवेट करें जब हर भारत वासी एक कदम चलता है तो हमारा भारत वर्ष एक सो तीस करोड कदम आगे बढ़ाता है इसलिए चलते रहो चलते रहो चलते रहो का मंत्र लिए अपने प्रयास करते रहे मेरे पैरे देशवासियों हमने मन की बाद चार्टर के बारे में बात की स्वच्चता के बाद जन भागेदारी की भावना पार्टिसिपेटिव स्पिरिट आज एक और शित्र में तेजी से बढ़ रही है और वह है जल सवरक्षण जल सवरक्षण के लिए कई व्यापक और इनोवेटिव प्रयास देश के हर कौने में चल रहे हैं मुझे यह कहते हुए बहुत खुशी हो रही है कि पिछले मौनसून के समय शुरू किया गया जल शक्ति अभ्यान जन भागीदारी से अत्य धिक्स सफलता की और आगे बढ़ रहा है बड़ी संख्या में तालाबों, पोखरों, आदिका निर्मान किया गया सबसे बड़ी बात यह है कि इस अभ्यान में समाज के हर तपके के लोगों ने अपना योगदान दिया अब राजस्तान के जालो और जिले को ही देख लीजे यहां की दो एतियासिक बावडियां कूडे और गंदे पानी का भंडार बन गई थी फिर क्या था भदराजू और थानवाला पंचायत के सैंकडो लोगों ने जलशक्ती अभ्यान के तहत इने पुनर जिवित करने का बिड़ा उठाया बारिज से पहले ही वे लोग इन बावडियों में जम्य हुए गंदे पानी, कूडे और कीचड को सापकन्न में जूट गए इस अभ्यान के लिए किसे ने स्रमदान किया तो किसे ने धनकादान और इसी का परणाम है कि बावडिया आज वहां की जीवन रेखा बन गई है कुछ ऐसी ही कहानी है उत्तरपदेश के बाराबंकी की यहां 43 हक्टरक शेत्र में फैली सराही जिल अपनी अंतिम सांसे गिन रही थी लेकिन ग्रामिनों ने अपनी संकल प्रसक्ती से इसमें नई जान डाल दी इतने बड़े मिशन के रास्ते में इन्होंने किसी भी कमी को आड़े नहीं आने दिया एक के बाद एक कई गाउं आपस में जूरते चले गए है इन्होंने जील के चारों और एक मिटर मूचा तटबंद बना डाला अब जील पानी से लबा लब है और आसपास का वातावरन पक्षियों के कल्रव से गूँज रहा है उतराखन के अलमोडा हल्दवानी हाइवे से सटे सुनिया कूट गाउं से भी जनभागी दारी का एक ऐसा ही उदान सामने आया है गाउं वालों ने जल संकर से निपटने के लिए खुदी गाउं तक पानी लाने का संकर पलिया फिर क्या था लोगों ने आपस में पैसे इकटे किये योजना बनी स्रमदान हुआ और करीब एक किलोमेटर दूर से गाउं तक पाइप बिशाई गई पंपिंग स्टेशन लगाया गया और फिर देखते ही देखते दो दशक पुरानी समस्या हमेशा हमेशा के लिए कत्म हो गई वहीं कमिलनाडू से बोर्वेल को रेइन वोटर हार्वेस्टिंग का जरिया बनाने का बहुती इनोवेटिव आइडिया सामने आया है देश भर में जल सवरक्षन से जुड़ी ऐसी अंगिनत कहानिया है जो न्यू इंडिया के संकल्पों को बल दे रही है आज हमारे जल सकती चेंपियंस की कहानिया सुनने को पुरा देश उत्सुक है मेरा आपसे अनुरोध है कि जल संचय और जल समरक्षन पर किये गए अपने स्वयम के या अपने आसपास हो रहे प्रहासों की कहानिया फोटो इम वीडियो हैस्टेग जल सकती फोर इंडिया उस पर जरूर शेर करें मेरे प्यारे देशवासियों और खास करके मेरे युवा साथियों आज मन की बात के माध्यम से मैं असम की सरकार और असम के लोगों को खेलो इंडिया के शांदार मेजबानी के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों 22 जनवरी को ही गुहाटी में तीसरे खेलो इंडिया गेम्स का समापन हुआ है इसमें विभिन्द राज्यों के लगबग 6,000 खेलाडियों ने हिस्सा लिया आपको यह जानकर अस्चर यह होगा कि खेलों के इस महुत सव के अंदर 80 रेकोर्ड टुटे और मुझे गर्व है कि जिनमें से 56 रेकोर्ड तोड़ने का काम हमारी बेटियों ने किया है यह सिद्धी बेटियों के नाम हुई है मैं सभी विजयताओं के साथ इसमें हिस्सा लेने वाले सभी प्रतिभाग्यों को बढ़ाई देता हूँ साथ ही खेलो इंडिया गेम्स के सफल आयोजेन के लिए इससे जुड़े सभी लोगों प्रसिक्षकों और तक्निकी अधिकारियों का आभार व्यक्त करता हूँ यह हम सब के लिए बहुती सुखद है कि साल दर साल खेलो इंडिया गेम्स में खेलाडियों की भागेदारी बढ़ रही है यह बताता है कि स्कूल इस तरफ और बच्चों में स्पॉर्ट्स के प्रतिश जुकाओं कितना बढ़ रहा है आपको बताना चाहता हूँ कि 2018 में जब खेलो इंडिया गेम्स की शुरुआत हुई थी तब इसमें 3500 खेलाडियों ने हिस्सा लिया था लेकिन महज तीन वर्षों में खेलाडियों के संख्या 6000 से अधीक हो गई हैं यानि करीब करीब दो गुनी इतना ही नहीं सिर्फ तीन वर्षों में खेलो इंडिया गेम्स के माध्यम से 3200 प्रतिभासाली बच्चे उभर कर सामने आये हैं इन में से कई बच्चे ऐसे हैं जो अभाव और गरीबी के बीच पने बढ़े हैं खेलो इंडिया गेम्स में सामिल होने वाले बच्चों और उनके माता पिता के धैरिया और द्रड़ संकल्प की कहानिया ऐसी हैं जो हर हिंदुस्तानी को प्रेणा देगी अब गुहाजी की पुन्यमा मंडल को ही ले लीजिए वो खुत गुहाटी नगर निगम में एक सफाई कर्मचारी है लेकिन उनकी बेटी मालविका ने जहां फूटबॉल में दम दिखाया वहीं उनके एक बेटे सुजीत ने खोखो में तो दूसरे बेटे प्रदीप ने हो भी बनाने का काले करते हैं लेकिन उनकी बेटी पुर्णास्री ने वेट लिप्टिंग का गोल मेडल हासिल कर हर किसी का दिल जीत लिया जब मैं डेविड बैखम का नाम लूँगा तो आप कहेंगे मशूर इंटरनेशल फुटबॉलर लेकिन अब अपने पास भी एक डेव इवेंट में और मेरे लिए तो दोहरी खुशी ये है कि कुछ समय मैं जमेंडमार निकोबार गया था कार निकोबार दीब के रहने वाले डेविड के सिर से बचपन में ही माता पिता का साया उट गया था चाचा उन्हें फुटबॉलर बनाना चाहते थे तो मशूर और आज देखिए इन्वाजर साइकलिंग में एक नया किर्तिमान रच डाला भीवानी के प्रसांत सी कनहिया ने पोल वॉल्ट इवेंट में खुद अपना ही नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक किया है 19 साल के प्रसांत एक किसांट परिवार से हैं आपको यह जानकर आश्यर होग कि प्रसांत मिट्टी में पोल वॉल्ट की प्रक्टिस करते थे यह जानने के बाद खेल विभाग ने उनके कोच को दिल्ली के जवारला नेहरु स्टेडियम में एकडेमी चलाने के मदद की और आज प्रसांत वहाँ पर प्रस्रिक्शन प्राप्त कर रहे हैं मुंबई की करीना शांक्ता की कहानी में किसी भी परिस्तिती में हाग नहीं मानने का एक जज़बा हर किसो को प्रेडित करता है करीना ने स्वीमिंग में 100 मिटर बेस ट्रॉक्स परधा की अंडर 17 केटिगरी में गोल मेडल जीता और नया नेशनल रिकर्ड बनाया 10 स्टार्डर में पढले वाली करीना के लिए एक समय ऐसे भी आया जब नी इंजरी के चलते हुए ट्रेनिंग छोड़नी पड़ी थी लेकिन करीना और उनकी माने हिम्मत नहीं आ रही और आज परणाम हम सब के सामने हैं मैं सभी खिलाडियों के उजवल भविश की कामना करता हूं इसके साथ ही मैं सभी देश्वासियों की तरफ से इन सब के पैरेंट्स को भी नवन करता हूं जिनों ने गरीबी को बच्चों के भविश का रोड़ा नहीं बनने दिया हम सभी जानते हैं कि राष्ट्रिय खेल प्रतियोगीता के माध्यम से जहां खिलाडियों को अपना पैशन दिखाने का मोका मिलता हैं वहीं वे दूसरे राज्यों की संस्कृति से भी रूबरू होते हैं इसलिए हमने खेलो इंडिया यूद गेम्स की तरच पर ही हर वर्ष खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स भी आवजित करने का अंदिने नहीं लिया है साथियों अगले महिने 22 फरवरी से एक मार्ट तक ओडिचा के कटक और भुमनेश्वर में पहले खेलो इंडिया उनिवर्सिटी गेम्स आवजित हो रहे हैं इसमें भागीदारी के लिए 3000 से ज़्यादा खिलाड़ी क्वालिफाइक कर चुके हैं मेरे पहरे देश्वासियों एक्जाम का सिजन आ चुका है तो जाहिर है सभी विद्यारती अपनी अपनी तयानियों का आखरी शेप दिने में जुटे होंगे देश के करोड़ों विद्यारती साथियों के साथ परिक्षा पे चर्चा के अनुभव के बाद मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि देश का युवा आत्म विश्वास से भरा हुआ है और हर चुनावती के लिए तयार है साथियों एक और परिक्षाएं और दूसरी और सर्दी का मौसम इस दोनों के बीच मेरा आग्रह है कि खुद को फिट जरूर रखे थोड़ी बहुत एक्सेसाइज जरूर करें थोड़ा खेले, कुदे, खेल कुद फिट रहने का मूल मंत्र है वैसे 22 दिनों देखता हूँ कि फिट इंडिया को लेकर कई सारे इवेंट्स होते हैं 18 जनवरी को युवाओं ने देश बर में साइक्लोथाउन का आयोजिन किया जिसमें सावी लाखों देश वाच्यों ने फिटनेस का संदेश दिया हमारा न्यू इंडिया पूरी तरह से फिट रहे इसके लिए हर स्तरप्र जो प्रयास देखने को मिल रहे हैं वे जोस और उत्सा से भर देने वाले हैं पिछले साल नवंबर में शुरू ही फिट इंडिया स्कूल की मुहिम भी अब रंग ला रही है मुझे बताया गया है कि अब तक 65,000 से जादा स्कूलों ने ओनलाइन रेजिस्ट्रेशन करके फिट इंडिया स्कूल सर्टिफिकेट प्राप्त किया है देश के बाकी सभी स्कूलों से भी मेरा आग रहे हैं कि वे फिजिकल अक्टिविटी और खेलों को पढ़ाई के साथ जोड़कर फिट स्कूल जरूर बने इसके साथ ही बैस सभी देशवास्यों से यह अपील करता हूँ कि वे अपनी दिन चरिया में फिजिकल अक्टिविटी को अधिक से अधिक बढ़ावा दे रोज अपने आपको याद दिनाए हम फिट तो इंडिया फिट मेरे प्यारे देशवास्यों दो सब्ता पहले भारत के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग त्योहारों की धूम थी जब पंजाब में लोड़ी के जोश और उत्सा की गर्माहत पहला रही थी तमिलनाड़ी की बहने और भाई पंगल का त्योहार मना रहे थे तिरुवलुवर की जेंती सेलिबरेट कर रहे थे हसम में बीहु की मनोहरी छटा देखने को मिल रही थी गुजरात में हर तरफ उत्राण की धूम और पतंगों से भरा आसमान था ऐसे समय में दिल्ली एक एतियासिक गटना की गवा बन रही थी दिल्ली में एक महत्वपून समझोते उपर हस्ताक्षर की गए इसके साथ ही लगबग पचीस वस पुरानी ब्रूर यांग रेफ्यूजी क्राइसिस एक दरदनाग चेप्टर का अंत हुआ हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो गई अपने बीजी रूटीन और फैस्टिव सीजन के चलते आप शायत इस एतिहासिक समझोते के बारे में विस्तार से नहीं जान पाए हो इसलिए मुझे लगा कि इस बारे में मन की बात में आपसे अवश्य चर्चा करू यह समस्या 90 के दसक्ती है 1997 में जातिय तनाव के कारण ब्रू रियांग जन जाती के लोगों को मिजोरम से निकल करके त्रिपुरा में शरन लेनी पड़ी थी इन शरनार्थियों को नौर्थ त्रिपुरा के कंचन पूर्स्थित अस्थाई केमपों में रखा गया यह बहुत पिड़ा दायक है कि ब्रू रियांग समुदाय के लोगों ने शानार्थि के रूप में अपने जीवन का एक महत्वपुन हिस्सा खो दिया उनके लिए केमपों में जीवन काटने का मतलब था हर बुनियादी सुविदा से बन्चित होना तेईस साल तक न घर न जमीन न परिवार के लिए बिमारियों के लिए इलाज का प्रवन और न बच्चों के सिक्षा की चींता या उनके लिए सुविदा ज़रा सोचिए तेईस साल तक केमपों में कठीन परिस्षितियों में जीवन यापन करना उनके लिए कितना दुस्कर रहा होगा जीवन के हर पल हर दिन का एक अनिश्चित भविश के साथ बढ़ना कितना कष्ट प्रद रहा होगा सरकार आई और चली गई लेकिन इनकी पीड़ा का हल नहीं निकल पाया लेकिन इतने कष्ट के बावजूद भारतिय समिधान और संस्कृति के प्रति उनका विश्वास अडिक बना रहा और इसी विश्वास का नतीजा है कि उनके जीवन में आज एक नया सभेरा आया है समझोते के तहट अब उनके लिए गरिमापून जीवन जीने का रास्ता खुल गया है आखिरकर 2020 का नया दसक ब्रू रियांग समुदाय के जीवन में एक नई आशा और उमीद की किरन लेकर आया करीब 34,000 बुरू शरणार्थियों को क्रिपुरा में बसाया जाएगा इतना ही नहीं उनके पुनर्वास और सर्वांगेन विकास के लिए केंद्र सरकार लगभग 600 करोड रुपिय की मदद भी करेगी प्रत्य एक विस्थाफित परिवार को प्लॉट दिया जाएगा गर्ब बनाने में उनकी मदद की जाएगी इसके साथ ही उनके राशन का प्रभंद भी किया जाएगा वे अब केंद्र और राज्य सरकार की जन कल्यानकारी योजनाओं का लाभ उठा सकेंगे यह समझोता कई वजहों से बहुत खास है यह कॉपरेटिव फेडरिजम की भावना को दर्शाता है समझोते के लिए मिजोराम और तिपुराम दोनों राज्यों के मुख्यमंत्री मौझूद थे यह समझोता दोनों राज्यों की जनता की सहमती और सुपकामनाव से ही संभव हुआ है इसके लिए मैं दोनों राज्यों की जनता का वहाँ के मुख्यमंत्रियों का विशेश रुप से आभार जताना चाहता हूँ यह समझोता भारतिय संस्कृति में समाहित करुना भाव और सर दैता को भी प्रकट करता है सभी को अपना मान कर चलना और एक जुड़ता के साथ रहना इस पवित्र भूमी के समस्कारों में रचा बसा है एक बार फिर इन राज्यों के निवासियों और बुरू रियांग समुदाय के लोगों को मैं विशेश रुप से बढ़ाई देता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों इतने बड़े खेलो इंडिया गेम्स का सफल आयोजन करने वाले असम में एक और बड़ा काम हुआ है आपने भी न्यूज में देखा होगा कि अभी कुछ दिनों पहले असम में आठ अलग-अलग मिलिटेंट गूप के 644 लोगों ने अपने हथियारों के साथ आत्मसमरपन किया जो पहले हिंसा के रास्ते पर चले गए थे उन्होंने अपना विश्वास शांती में जताया और देश के विकास में भागेदार बनने का निरने लेया है मुख्यधारा में वापिस आये हैं पिछले वर्ष तिर्पुरा में भी 80 से अधिक लोग हिंसा का रास्ता छोड़ मुख्यधारा में लोट आये हैं जिनोंने ये सोच कर हथियार उठा लिये थे कि हिंसा से समस्याओं का समाधान निकाला जा सकता है उनका ये विश्वास द्रड़ हुआ है कि शान्ती और एक जुड़ता ही किसी भी विवात को सुलजाने का एक मात्र रास्ता है देश वास्यों को यह जानकर बहुत प्रसनता होगी कि नौर्धिश में इंसर्जन्सी बहुत एक मात्रा में कम हुई है और इसकी सबसे बड़ी वज़े ये है इस क्षेत्र से जुड़े हरे एक मुद्दे को शान्ती के साथ इमामदारी से चर्चा करके सुलजाया जा रहा है देश के किसी भी कौने में अब भी हिंसाव और हथ्यार के बल पर समस्याओं का समाधान खोज रहे लोगों से आज इस गणतंत्र दिवस के पवित्र आउसर पर अपील करता हूँ वे वापस लोट आए मुद्दो को शान्ति पुन तरीके से सुलजाने में अपनी और इस देश की क्षमताओं पर भरोसा रखे हम 21 सदी में हैं जो ज्ञान विज्ञान और लोकतंत्र का यूग है कि आपने किसी ऐसी जगण के बारे में सुना है जहां हिंसा से जीवन बहतर हुआ हो कि आपने ऐसी किसी जगण के बारे में सुना है जहां शान्ति और सद्भाव जीवन के लिए मुसीबत बने हो हिंसा किसी समस्या का समाधान नहीं करती दुनिया की किसी भी समस्या का हल कोई दूसरी समस्या पैदा करने से नहीं बल्कि अधिक से अधिक समाधान डून कर ही हो सकता है आइए हम सब मिलकर एक ऐसे नए भारत के निर्मांक में जुढ जाएं जहां शान्ति हर सवाल के जवाब का अधार हो एक जुड़ता हर समस्या के समाधान के प्रयास में हो और भाईचारा हर विभाजन और बट्वारे की कोशिश को नाकाम करे मेरे प्यारे देश वासियों आज गणतंत्र दिवस के पावन अउसर पर मुझे गगनियान के बारे में बताते हुए अपार हर्ष हो रहा है देश उस दिशा में एक और कदम आगे बढ़ चला है 2022 में हमारी आजाजी के 75 साल पूरे होने वाले हैं और उस मौके पर हमें गगनियान मिशन के साथ एक भारत वासि को अंत्रिश में ले जाने के अपने संकल्प को सिद्ध करना है गगनियान मिशन 21 सदी में साइंस एंट टेक्लोलोजी के खेत्र में भारत की एक एक अहत्यासिक उपलब्दी होगा नए भारत के लिए या एक मील का पत्थर साबित होगा साथियों आपको पताई होगा इस मिशन में एस्ट्रोनेट यानि अंत्रिख यात्री के लिए चार उमिद्वारों का चयन कर लिया गया है ये चारों युवा भारतिये वायुसेना के पाइलोट है ये होनहार युवा भारत के कौशल, प्रतिभा, शम्ता, साहस और सपनों के प्रतीक है हमारे चारों मित्र अगले कुछी दिनों में ट्रेनिंग के लिए रूस जाने वाले है मुझे विश्वास है कि हम भारत अर रूस के बीश मैत्री और सहयोग का एक और सुनहरा अध्याय बनेगा इन्हें एक साल से अधिक समय तक प्रस्रिक्षन दिया जाएगा इसके बाद देश की आशाओं और अकांख्षाओं के उडान को अंत्रिक्ष तक ले जाने का दारो मदार इनी में से किसी एक पड़ होगा आज गणतंत्र दिवस के सुब आउसर पर इन चारों युवाओं और इस मिशन से जुड़े भारत और रूस के वैग्यानी को एवं इंजिनियरों को मैं बधाई देता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों पिछले मार्च में एक वीडियो मेडिया और सोशल मेडिया पर चर्चा का विशय बना हुआ था चर्चा यह थी कि कैसे एक सो साथ साथ के एक बुजिर्ग मा राश्टपती भवन समारों में प्रोटोकल तोड़कर राश्टपती जी को आशिरवात देती है यह मेला थी सालू मर्दा थिमक्का जो करनाटक में वरक्ष माता के नाम से प्रख्यात है और वो समारों था पद्मपुरसकार का बहुती साधारन बैक्राउंड से आने वाली थिमक्का के असाधारन योगदान को देश ने जाना, समझा और सम्मान दिया था उन्हें पद्मस्री सम्मान मिल रहा था साथियों आज भारत अपनी इन महान विभीतिओं को लेकर गर्व की अनुभूति करता है जमिन से जुड़े लोगों को सम्मानित कर गवरवानवीत महसुस करता है हर वर्ष की भाती कल शाम को पद्म पुरसकारों की गोशा की गई है मेरा आगरह है कि आप सब इन लोगों के बारों में जरूर पड़े इनके योगदान के बारे में परिवार में चर्चा करे 2020 के पद्म पुरसकारों के लिए इस साल 46,000 से अधिक नामांकन प्राप्त हुए है यह संख्या 2014 के मुकाबले 20 गुना से भी अधिक है यह आकड़े जन जन के इस विश्वास को दर्ताते हैं कि पद्म एवर्ड अब पीपूल्स एवर्ड बन चुका है आज पद्म पुरसकारों के सारी प्रक्रियां ओनलाइन है पहले जो निर्णे सिमित लोगों के बीच होते थे वो आज पुरी तरह से पीपल डीवन है एक प्रकार से कहें तो पद्म पुरसकारों को लेकर देश में एक नया विश्वास और सम्मान पैदा हुआ है अब सम्मान पाने वालों में से कई लोग ऐसे होते हैं जो परिष्णम की पराकाश्ठा कर जमीन से उठे हैं सिमित संसाधन की बाहदाओं और अपने आसपास की घंगोर निराशा को तोड़ कर आगे बढ़े हैं दरसल उनकी मजबूत इच्छा सुकती सेवा की भावना और निश्वार्द भाव हम सभी को प्रेरित करता है मैं एक बाद फीर सभी पद्मपृसकार विजयताओं को बधाई देता हूं और आप सभी से उनके बारे में पढ़ने के लिए अधिक जानकारी जुटाने के लिए विशेश आग्रह करता हूं उनके जीवन की असाधन कहानिया समाज को सही महने में प्रेरित करेंगी मेरे प्यारे देश्वासियों फिर एक बार गणतंत्र परवकी अनेक अनेक शुब कामनाएं यह पूरा दशक आपके जीवन में भारत के जीवन में नए संकल्पों वाला बने नई सिद्धी वाला बने और विश्व भारत से जो अपेक्षा करता है उस अपेक्षाओं को प और आप तक करके रहें इस एक विश्वास के साथ आईए नए दसक की शुरुआत करते हैं नए संकल्पों के साथ माभारती के लिए जुड़ जाते हैं बहुत बहुत धन्यवाद तमश्कार बर्धान मंतरी नरेंद्र मोदी दो हजार बीस की पहली मन की बात करते हुए अलाकि ये एक सथवा संसक्रण है बर्धान मंतरी नरेंद्र मोदी की मन की बात का इसमें फोकस बच्चों पर भी रहा खास तौर पर खेल पर बच्चे फिट कैसे रहें खास तौर पर बच्चे एक्जाम से पहले टेंशन ना ले इसके अलावा भी बहुत सी बातों का जिक्र किया बर्धान मंतरी नरेंद्र मूदी ने